जय हिंद दोस्तों, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों आज हम जानेंगे हमारे जो आर्मी एस्पिरेंट हैं, जो एयरफोर्स आर्मी एनडीए में जाना चाहते हैं, उनके कान का रेफर जो उनको दे दिया उसको कैसे तोड़ा जाए। आ, दोस्तों बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक ऐसे उपयोगी वीडियोज़ की आपको जानकारी मिलती रहे। दोस्तों बड़ी निराशा होती है जब आदमी कोई रिटर्न एग्ज़ाम में पास करके और उसको मेडिकल में निकाल दिया जाता है और बाकी जो है हर चीज़ में वो फिट हो जाता है, बहुत बुरा लगता है। दोस्तों हताश होने की ज़रूरत नहीं है, हर चीज़ का ट्रीटमेंट होता है। अगर आपको कान के लिए जो है रेफ़र दे दिया, कान में जो कॉमन रेफरल पॉइंट होते हैं वो यूजुअली 90% जो है कान के पर्दे से रिलेटेड होता है। कान के पर्दे में या तो आपके होल होता है या कई बार क्या है उसमें सफ़ेद दाग, जिसको हमारी मेडिकल लैंग्वेज में टेम्पेनोस्क्लेरोसिस भी बोलते हैं। दोस्तों दोनों चीज़ का 100% ट्रीटमेंट है। कान के पर्दे में अगर आपके होल है तो उसको दूरबीन की सहायता से एंडोस्कोपिक जो ट्रांस कैनाल और एंडोरल जो टेक्निक्स होती हैं उसके माध्यम से कान के पीछे क्या है चीरा लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। दोस्तों आप जहाँ पे भी इसका ट्रीटमेंट कराते हैं, अमूमन ये करीब एक डेढ़ घंटे का ट्रीटमेंट होता है, एक डेढ़ घंटे इसका सर्जिकल टाइम होता है। बट अगर हम बात करते हैं कि आपको मेडिकल कितनी, तो एटलीस्ट आप ये मान के चलिए कि कम से कम जो है 20 से 25 दिन के बाद आप मेडिकल में जाने के लायक हो सकते हो। ऐसा नहीं है कि आज आपने सर्जरी कराई और 5 दिन बाद आपका मेडिकल हो सकता है। बट दोस्तों I assure that कि अगर आपको एंडोस्कोपिक ट्रांसकैनाल और जो एंडोरल टेक्निक से अगर आपकी सर्जरी हुई है, आपका पीछे कान के पीछे चीरा नहीं लगा है, आपका स्कार नहीं बना है, आपको 100% जो है वो कान के लिए जो है वो आर्मी में कोई नहीं रोक सकता। दूसरा दोस्तों क्या प्रिवेंशन करना चाहिए अगर आपको आर्मी में आपको भर्ती जाना है। बहुत बार दोस्तों आपका पर्दा अच्छा होता है, ठीक है ना, बिल्कुल परफेक्ट होता है, बट ईयर में आपके वैक्स होता है, उसके कारण भी जो है आपको वो रेफ़र दे दिया जाता है। सो दोस्तों वेन एवर you go, आपको जब भी आर्मी में मेडिकल जाना है, जहाँ पे अच्छी ईएनटी की फैसिलिटी होती है, जहाँ पे एंडोस्कोपिक सक्शन की फैसिलिटी मिलती है। क्या है दोस्तों एंडोस्कोपिक सक्शन? एक आपको टेलीस्कोप और दूरबीन की सहायता से देख के और मॉनिटर पे आपका वैक्स क्लीन किया जाता है, जिससे क्या है कि आपके जो कान के अंदर जो दीवार है, कैनाल है, वहाँ इंजरी नहीं होती। दोस्तों बहुत बार क्या है कि आपने बिना देखे अगर कान को एक प्रॉब से क्लीन कराया है तो बहुत बार वहाँ हेमेटोमा बन जाता है और उसका भी आपको रेफर मिल जाता है। इसलिए दोस्तों आपको जब भी आपको कान का जो है रिगार्डिंग आपको ट्रीटमेंट कराना है, पहले ये अश्योर कर ले कि वो सारी एडवांस फैसिलिटी वहाँ पे होनी चाहिए। आ, इसके अलावा दोस्तों बहुत बार क्या है आपका कोई ईयर में कोई कंजेशन होता है या कोई आपके इन्फेक्शन होता है, उसके कारण भी बहुत बार हमें देखने को मिलता है कि टीएम अनहेल्दी करके भी जो है वो आपको जो है आपको रेफ़र बना दिया जाता है। बट उसका भी आपको अगर मान लो कोई इन्फेक्शन है, ओटोमाइकोसिस है, उसका ट्रीटमेंट दे के उसको ठीक किया जाता है। सो दोस्तों अगर आपको कान की वजह से आपको रेफ़र मिला है, पॉइंट मिला है, सो हंड्रेड परसेंट उसमें निराश होने की ज़रूरत नहीं है, उसका सब चीज़ों का ट्रीटमेंट है। सो दोस्तों, बहुत बार क्या है कि आपको जहाँ डिफेंस में आप जहाँ पे आपकी ट्रेनिंग चल रही है, जो आपकी एकेडमी में आप कोर्स कर रहे हो, जो प्रिपरेशन आप कर रहे हो, दोस्तों वहाँ पे भी क्या है कि आपका ई एन टी एक स्क्रीनिंग प्रोग्राम होना चाहिए, जहाँ पे जो अगर आपके जो ईयर के अंदर जो आपको मेडिकल से पहले अगर आपका एक स्क्रीनिंग प्रोग्राम हो जाता है तो आप अवेयर हो जाते हो कि आपके ईयर में वैक्स है, कंजेशन है, तो उन सब चीज़ों से आपको वहाँ पे रेफ़र नहीं मिलता है, तो आप वो वहाँ पे स्क्रीनिंग प्रोग्राम भी करा सकते हो। दोस्तों अगर आपको जो है मेडिकल से पहले अगर आपको ज़ुकाम है, बहुत बार क्या है ज़ुकाम के कारण हमारा जो है कान और नोज़ के बीच की जो यूस्टेकियन ट्यूब ब्लॉक होने के कारण भी क्या है जो कान का पर्दा है उसमें रेडनेस हो जाती है, जिसको हम कंजेशन बोलते हैं। इसलिए अगर आपको ज़ुकाम है, आपका लग रहा है कि आपका मेडिकल है, उससे पहले जो है वो कुछ मेडिकेशंस जो है नेजल ड्रॉप है, एंटी कोल्ड मेडिसिन है, वो ले लेनी चाहिए, जिससे हमारा कान का पर्दा जो है वो हेल्दी रहे और हमें अनहेल्दी जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन का जो पॉइंट मिलता है उससे हमें छुटकारा मिल सके। I hope this information is useful for my army aspirant. You can share this information to your friends and family and colleagues just to create awareness about the referral point, uh, for the ear disease. Thank you.